मतलब जिनके सपोर्ट में भी मैंने वीडियोस बनाई हैं उनके नाम उन जो हेटर्स हैं इनके हेटर्स को सुनना नहीं होता। और कभी इन्होंने मनी माइंडेड किसी ने बोला आप भी हो तो।
जी, जहाँ पर मैंने बनाए थे दही बल्ले, सौंठ की चटनी वगैरह डाल के, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और स्वाद थे। इसकी रेसिपी मैं जल्दी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो आज थोड़ा सा दिखा रही हूँ, मैं मम्मी को खिला रही हूँ, टेस्ट करवा रही थी। तो आ जाइए आप लोग भी खा लीजिए।
Hello friends, welcome to my channel Dimple vlogs. तो कैसे हो आप सब लोग? एकदम बढ़िया ना, मस्त ना? वेरी गुड। तो फ्रेंड्स आज जो है सबसे पहले आप सभी को हैप्पी फादर्स डे और हैप्पी गंगा दशहरा। ठीक है, तो कैसे कैसे गंगा दशहरा पे आप लोग अपने अपने घरों में पूजा करते हो तो शेयर करना, कमेंट के थ्रू मुझे बताना। और जिन लोगों के जो कोई भी क्वेश्चन होते हैं प्लीज़ वो कम्युनिटी पर शेयर कर दिया करें, अपने मतलब कम्युनिटी में जाकर कमेंट सेक्शन में शेयर कर दिया करें, क्योंकि वहाँ पे बहुत कम मतलब कमेंट्स होते हैं तो ईजिली ढूंढा जाता है। तो जहाँ पर बहुत ज़्यादा कमेंट्स होने की वजह से कईयों के क्वेश्चन जो है मैं ढूंढ ही नहीं पाई। तो होमवर्क तो मैंने किया है, होमवर्क मैंने किया है, देखिए आप दीदी को होमवर्क देते हो तो मैंने किया है। तो सबको एक तो बहुत बड़े वाला thank you, धन्यवाद कि आप लोगों ने मेरी वीडियोस को इतना प्यार दिया और प्यार देते जा रहे हो। ऐसे मुझे साथ आपका आगे तक जा, मतलब आगे तक ले जाएगा। ठीक है, तो उस जर्नी में हम सभी होंगे, है ना। तो मैं आप लोगों को बताऊं कि कुछ लोग लास्ट तक वीडियो नहीं देखते, इसलिए मैं सबसे पहले ही आप लोगों को बता रही हूं कि किसी बच्चे की फ़ीस की जिम्मेदारी मैंने ली है। तो आपका एक व्यू और एक शेयर, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं मैं चाहती हूँ। उसमें भी आप बहुत बड़े पुण्य के भागीदार होंगे जब आप वीडियो को मतलब कि ऐड को बिना स्किप किए हुए अगर देख लेते हो तो पता नहीं कब किसकी क्या मदद हो जाए। तो ये एक छोटी सी शुरुआत है आपकी इस दीदी की ओर से। तो किसी को मैं टीचर लगती हूँ, किसी को मैं माँ के रूप में दिखती हूँ, और किसी को मैं दीदी के रूप में दिखती हूँ, किसी को मैं एक बेस्ट फ्रेंड के रूप में दिखती हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। इतना अच्छा मतलब लग रहा है ना, मैं बता नहीं सकती। तो जी ज़्यादा इधर उधर की बातें ना करते हुए चलिए वीडियो को करते हैं। हाँ, तो मैं ये भी दिखा रही थी, ये देखिए आपकी दीदी के हाथ पे लग गई है चोट। कैसे लगी मुझे खुद भी नहीं पता। तो इसकी चल रही है मेडिसिन, तो आज मैं दवाई खा के सो चुकी थी। अब ये मत बोलना दीदी ये कुर्ती, जैसा कि मैंने पहले बता दिया है कि मैं बार बार चेंज नहीं करती, क्योंकि घर में तो हम लोग फॉर्मल कपड़ों में ही होते हैं ना, सॉरी घर में तो हम लोग कैजुअल कपड़ों में ही होते हैं। तो बस जब मैंने वीडियो बनानी होती है जब ही पहनती हूँ, तो ये कुर्तियाँ चेंज कर लेती हूँ। तो चलिए मैं जो है आपके क्वेश्चंस लेना स्टार्ट कर रही हूँ। तो जी पहला क्वेश्चन ये था कि टिंकू की, तो जी पहला क्वेश्चन ये था कि टिंकू की welcome party दी गई थी दीदी दीदू की वेडिंग एनिवर्सरी पर। ये पहला क्वेश्चन है। और गिफ्ट क्यों नहीं दिखाए गए?
तो हो सकता है कि ऐसा किया हो इन्होंने। तो बात तो आपकी मुझे कहीं ना कहीं बिल्कुल सही लग रही है, ये आपने मुझसे क्वेश्चन किया है तो आंसर तो मुझे देना ही चाहिए, जैसा कि मैंने बोला आज संडे है, तो ऐसा हो सकता है। अच्छा चलिए, क्योंकि आप देखते हो कि अगर वेडिंग एनिवर्सरी सेलिब्रेट हुई तो दीदू तैयार क्यों नहीं हुई, है ना, या फिर गर्मी बहुत ज़्यादा थी, चलो जो भी था। तो टिंकू की welcome party है तो उसके लिए केक वगैरह कटता, और वेडिंग एनिवर्सरी पे भी केक ये लोग तो काट ही सकते थे, जैसा कि पहले भी कभी कट किया इन्होंने, नहीं किया ये नहीं पता। वैसे मैंने कभी इनके यहाँ पे केक कट होते देखा नहीं है, मैंने नहीं देखा, करा होगा तो पता नहीं, लेकिन नन्नू के यहाँ पे केक कट होते देखा है, ठीक है। तो नन्नू की फैमिली क्यों इनवाइटेड नहीं थी अगर इन्होंने एक welcome party रखी थी टिंकू के लिए और दीदू की सेम वेडिंग एनिवर्सरी पर? तो ये क्या टिट फॉर टैट वाली बात थी कि तुमने नहीं बुलाया तो हमने भी नहीं बुलाया? हो सकता है ऐसा, हो सकता है, ठीक है। अगर वेडिंग एनिवर्सरी थी तो गिफ्ट तो मिले होंगे ना, अभी आपके सारे इतने ज़्यादा फैमिली मेम्बर थे, अगर गिफ्ट नहीं मिले तो शगुन के लिफाफे तो ज़रूर मिले होंगे। अगर लॉकडाउन में वो लोग गिफ्ट लेना भूल गए तो वो थोड़े से लिफाफे आप दिखा देती। वैसे आप छोटी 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 चीज़ें आप शेयर करते हो बहुत ही ज़्यादा, मतलब जो नहीं भी करनी चाहिए वो भी करते हो, जैसे कि आपने मम्मी को एक्सपोज कर दिया था, तो बस वही बात, अगर आप छोटी छोटी चीज़ें शेयर करते हो तो ये भी आप शेयर करते हो और बताते। ये मैं क्वेश्चन पूछ रही हूँ जब मैं बता रही हूँ, मैंने एक तो क्वेश्चन का आंसर दिया, दूसरा मैंने क्वेश्चन छोड़ा है दीदी के लिए, ठीक है। देखिए ये एक कल भी मैंने बोला था, एक आम बात है कि यूट्यूबर्स पर reaction देना, अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखना, मतलब अपनी ओपिनियन रखना, ये एक नॉर्मल बात है। जो एक ऑडियंस है, जो एक व्यूअर्स हैं, वो सिर्फ और सिर्फ वीडियो को एंजॉय करें। सो हेटर्स, अगर आप हमारे हेटर हो या उनके हेटर्स हो, हमारे हेटर कैसे हो ये नहीं पता, क्योंकि हम लोग तो आपको अपनी डेली रूटीन दिखाते नहीं हैं, ठीक है। जो दिखाते हैं वहाँ आप बोलने जाते हो तो वहाँ पे कमेंट सेक्शन ऑफ हो जाता है। तो मैं एक क्वेश्चन दीदी से मैं भी पूछना चाहती हूँ, अगर आप लोगों की किसी की भी नॉलेज में है तो प्लीज़ आप लोग भी बता देना, मुझे कमेंट सेक्शन में रिप्लाई देना कि फादर्स डे पर इन्होंने कैसे सेलिब्रेट किया, ये इन्होंने नहीं बताया। वैसे ये छोटी-छोटी चीज़ें जो हैं हम लोगों के साथ शेयर करते हैं, तो इन्होंने फादर्स डे पर हम लोगों को क्यों नहीं बताया, एक वीडियो बना के दिखा देते हैं, और कल किसी का भी कोई वीडियो नहीं आया। अब लेते हैं जी नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो जैसा कि मैंने आपको बोला कि ऐसा क्यों शक हो रहा है कि ये नन्नू फैमिली भी और ये सब लोग भी मिले हुए हैं, क्योंकि इतनी इंसल्ट अपनी कोई भी बर्दाश्त नहीं करता। तो ये था कि नन्नू को भी बोलना चाहिए था, अब दो दिन से तो नन्नू के भी कोई आ, वो नहीं आ रहे वीडियो। और नन्नू ने भी अपने भांजे के लिए गिफ्ट लिया, वो दिखाया, लेकिन अपने भांजे की जो फ़र्स्ट बर्थडे की सेलिब्रेशन की वो तो नन्नू ने भी नहीं दिखाई। अब तो ये नन्नू के ऊपर भी क्वेश्चन आता है ना, ये क्वेश्चन मार्क नन्नू पे भी आता है, तो उसने क्यों नहीं दिखाई? तो ये क्या मिली भगत है इन सब की? अगर व्यूज़ के लिए है ये सब तो मुझे नहीं लगता, अब अब मुझे नहीं लगता, पहले मुझे लगता था कि ये सब व्यूज़ के लिए है, लेकिन वीडियोज़ ही नहीं इनकी आएंगी तो व्यूज़ की। दूसरा कि कोल्ड वॉर कहीं ना कहीं चल ही रही है, कहीं ना कहीं नहीं चल ही रही है, जो कि एक अपने वीडियो में दिखाएगा बिल्कुल हैप्पी व्लॉग, वो मिस भी नहीं करेगा किसी को। सडनली सेकंड डे वो मिस भी कर रहा है और वो बोल भी रहा है कि वो आ रहे हैं। और दूसरी तरफ से वीडियो आता है जिसमें कोई भी, जैसे कि पुत्तन बिल्कुल भी मिस नहीं कर रही है, बिल्कुल भी वो कहीं आने जाने का भी नाम नहीं ले रही है, लेकिन आज जो है दीदी ने बोल दिया जाने के लिए, बोला है ना, बोला है कि नहीं बोला कि चली जाएगी, है ना। तो मतलब रात को हैप्पी फादर्स डे पर, फादर्स डे पर केक कट हुआ या फिर नन्नू आए थे, तो क्यों नहीं दिखाया? दिखाया तो इन्होंने वो भी नहीं था कि जब वो पांच डिब्बे लेके आए, वो भी कुछ नहीं दिखाया था, है ना, कुछ नहीं ना दिखाया था कैसे वो पांच डिब्बे लेके आए, मतलब किस कलर के डिब्बे थे यार, वो भी दिखा देते, कुछ भी नहीं दिखाया। उन डिब्बों में क्या था वो भी नहीं दिखाया, बस मुंह से बता दिया कि लड्डू थे। तो एक क्वेश्चन ये भी था कि दीदू ने बोला है कि मैं youtube छोड़ रही हूँ, बट दीदू के रेगुलर ही व्लॉग्स आ रहे हैं, वीडियोस आ रहे हैं, लेकिन चाहे एक दो दिन छोड़ के आ रहे हैं, बट आ रहे हैं। तो दीदू आपने ऐसा क्यों बोला था? क्योंकि जिसको एक बार लत लग जाती है ना, मुझे तो तेरी लत लग गई, लत लग गई, है ना, जिसको एक बार लत लग जाती है पैसे की, डॉलर्स की, तो उसके लिए आपने इतना सब करा, कीचड़ उछाला, अब समेटे समेटा नहीं जा रहा, रायता इतना फैल चुका है, तो कीचड़ उड़ उड़ के कहाँ कहाँ चला गया है, सड़ांध फैलाता हुआ। आप कैसे छोड़ सकते हो? बातें क्लियर किए बिना आप कैसे छोड़ सकते हो? बातें तो आपको क्लियर करनी पड़ेगी। और जहाँ तक मुझे लग रहा है कि शर्मा फैमिली का जो टिंकू है, कन, एक कंटेंट बन चुका है कि शर्मा फैमिली जो है टिंकू पर ही। अब देखिए ना क्या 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 हो गया। जैसा कि आपको पता है रिचुअल्स जो हैं वो सारे के सारे नन्नू फैमिली के ही चलेंगे। पर दीदी आप तो कुछ लैंग्वेज भी सीख रही थी ना, उस लैंग्वेज का क्या हुआ? जैसे जर्मनी, फ्रेंच, ऐसा कुछ, तो वो तो चंडीगढ़ में ही सीखी जानी थी, क्या हुआ उसका भी?
मतलब क्वेश्चनों पे क्वेश्चन, एक का आंसर देती हूँ, बाकी क्वेश्चन और खड़े हो जाते हैं, ठीक है। तो ऐसा है कि अगर आप इस फैमिली को अगर कहते हो कि नन्नू फैमिली को आप इनवाइटेड नहीं करते हो, तो पहले भी देखो शादियां जब हो जाती हैं तो मैंने पहले ही बोला दो फैमिली जो है वो एक होती हैं, है ना। हमें एक दूसरे का सम्मान करना चाहिए, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करनी चाहिए और ये बातें जो हैं फैमिली में ही रहनी चाहिए, जो कि आप नहीं रख रहे हो। छोटी छोटी बातें आप ही ने शुरुआत करी है, आप ही ने youtube पर सब कुछ ऐसे फैला दिया इतना ज़्यादा। तो अब आप फाइनली कह रही हो कि भाई जो हमारे ऊपर वीडियोस बनाते हैं तो आप मतलब समझ लो जो कि अभी तक हम लोग समझे ही नहीं है मतलब, ठीक है। और घर पे आप तरह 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 के कुर्तियाँ अलग अलग तरह की अच्छी अच्छी लाल रंग की स्पेशली पहन के ही घूमते रहते हो, धोते भी हो कभी उसको पता नहीं कब, ठीक है। और कल जो है आप रात में अब सूट में ही सो जाते हो, सूट में ही उठते हो, सूट में ही खाते हो पीते हो, एक ही सूट में घूमना घुमाना हो जाता है, पार्लर पर भी आना जाना हो जाता है, लेकिन नहाना क्यों नहीं होता, ठीक है। आप इतनी ज़्यादा साफ सफाई पसंद हो, ठीक है, और घूमना घुमाना सब हो रहा है, लेकिन जब आप किसी के घर जाते हो, उसके घर जाते हुए आप सर पर बांध लेते हो, ठीक है, और पैंट पहन जाते हो कुछ भी, लेकिन घर में आप सूट में ही घूमते हो, जो कि आप पहले पहले जब पहले पहले जिनके आपने अगर किसी ने वीडियोस इनके देखे हैं तो दिन भर ये लोअर में ही रहती थी, लोअर टी शर्ट में ही रहती थी। और जो हमारी पुत्तन है ना, पुत्तन को तो वैसे उतरन इतनी पसंद है, इतनी। तो दीदी आप बताना जरूर अपने किसी भी वीडियो में, एक तो आज आपने कमेंट सेक्शन ऑफ कर दिया क्यों पता नहीं, लेकिन बताना जरूर अपने किसी भी वीडियो में कि जो स्टडी आप कर रही थी तो उसमें इतना लंबा एक साल का गैप कैसे है? अगर आपने एडमिशन ली हुई है तो जर्मनी सीख रहे हो, कुछ भी सीख रहे हो, या कुछ सॉर्ट आउट करा कर रहे हो, या कुछ डिग्रियां डिग्रियां जो आपने ले रखी हैं जो कभी नहीं दिखाई किसी को, तो वो भी बताना, ठीक है। तो क्या प्रीति ने अपनी दीदी से पूछा नहीं कि आज फादर्स डे पर क्या करेंगे? एक ये मेरा मेरा खुद का क्वेश्चन है, ठीक है। कपड़े तो आपने दिखा दिए जो कि आपने पहले से ऑर्डर कर रखे थे, तो आप हमेशा कपड़ों का ही होल दिखाते रहते हो, आप हमेशा ब्रांड का ही नाम क्यों लेते हो आप, क्यों पता नहीं, ठीक है। तो एक चीज़ और मैं बताना चाह रही थी कि फादर डे की वैल्यू क्या है, ये आप उनसे पूछिए जिनके फादर नहीं हैं, या फिर जिनके फादर हैं और उन्होंने वीडियोस डाली हैं, छोटी छोटी स्मॉल वीडियोस बनाई हैं फादर डे पर। स्पेशली मेरे एक फ्रेंड ने भी बनाई है बहुत अच्छी वाली शॉर्ट वीडियो कि बापू तेरे करके मैं पैरां उत्ते खलो गया, तो ये पंजाबी में गाना है तो मैं यहाँ पर सुना नहीं रही हूँ। तो फादर्स डे पर चलिए, एक तो उनका फर्स्ट फादर डे है टिंकू का, ठीक है, और दूसरा आप अपने फादर्स की पिक के साथ ही कभी आप भी छोटी मोटी स्टोरी डाल दिया करो, ठीक है। चलो ये तो हो गई फादर्स डे पर। दूसरी बात मैं आपसे ये भी एक पूछना चाहती हूँ, मैं नहीं, आपके व्यूअर्स जब आपसे पूछते हैं, आपको कमेंट सेक्शन में लिखते हैं, तो आप तो एक तो रिप्लाई नहीं देती, लेकिन कभी रिप्लाई देती हो तो बिल्कुल ऐसे वाले रिप्लाई देती हो, ठीक है, तो समझ में नहीं आता। तो एक चीज़ और, तो जी एक चीज़ मैं और पूछना चाहूँगी कि कुछ लोग ना मेरी वीडियोस देखते हैं और बोलते हैं कि आप इनके पीछे क्यों पड़ गई हो। देखिए, आपको सिर्फ इन्हीं के बारे में सुनना है और आप लोग सुन के चले जाते हो, लेकिन उसके बीच में मैंने बाकी यूट्यूबर्स की हेल्प के लिए, उनकी सपोर्ट के लिए बोला, वो आपको समझ में नहीं आता क्योंकि वो आपको सुनना नहीं होता। और ये तो दीदू बहुत बड़ी हैं। अब बताइए, मैंने तो मोदी जी पर भी बोला था, जब किसी ने नहीं बोला कि आप मोदी जी के लिए क्यों बोल रहे हो, तो ये मोदी जी से ऊपर हो गई हैं। जो चीज़ें मेरे को गलत लगती है, ये मेरे पॉइंट ऑफ व्यू है, मैं आपको दे रही हूँ। जब मैं मोदी जी पे बोली थी तो मैं उस गरीबों के लिए भी, उन गरीबों के लिए जो उस गरीबी कहते हैं ना दायरे से भी नीचे हैं कि वो कैसे अफोर्ड करेंगे, मैं जब उस टॉपिक पे जब बोली थी, ठीक है। और ये दीदी जरा सी किसी को कॉपी पेंसिल भी लेके देंगी, लेकिन बखान पूरा करेंगी यहाँ पर। और एक चीज़ और, जैसे कि शिप्रा जी, ज़िंदगी मिलेगी दोबारा, आरती, अनु नरेंद्रा, कल्याणी, मतलब जिनके सपोर्ट में भी मैंने वीडियोस बनाई हैं, उनके नाम उन जो हेटर्स हैं, इनके हेटर्स हैं, कभी इन्होंने किसी के सपोर्ट में थोड़ा सा भी बोला, इतनी बड़ी यूट्यूबर हैं, इनसे बड़े यूट्यूबर और भी हैं, बहुत बड़े वाले यूट्यूबर्स जो हैं ना, वो आते हैं दूसरों की सपोर्ट के लिए आगे बढ़ते हैं। तो एक चीज़ मैं और भी क्लियर करना चाहती हूँ, वुमन बम वगैरह सब लोग आए हुए थे youtube, youtube की ओर से, एक और youtube की तरफ से यहाँ पर एक ऑर्गेनाइज किया गया था ऐसा, आ, क्या कहते हैं उसको ना, मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे मेल आई थी कि आप जो न्यू क्रिएटर्स हो आप वहाँ पर जाएं, बड़े-बड़े यूट्यूबर्स आ रहे हैं, आप अपने youtube चैनल को कैसे आगे ले जा सकते हो, कैसे ग्रो कर सकते हो, आप उनसे भी बात कर सकते हो, उनसे कुछ टिप्स ले सकते हो। बड़े टेक्निकल लोग भी आए थे, ठीक है। और हमारे पंजाब के जो बहुत बड़े फूड चैनल हैं जिनके, वो लोग भी वहाँ पे गए थे, उन्होंने तो खैर वीडियो बना के डाली भी थी, फ्लाइंग बीस्ट भी थे वहाँ पे, मतलब इतने सारे लोग थे। तो हम लोग छोटे से क्रिएटर ना वहाँ जाकर छोटी सी हम लोग क्लिप भी डाल देते तो उतने में हमारी वीडियोस वायरल हो जाती। नहीं गई मैं गुड़गांव, हालांकि मैं दिल्ली में हूँ, मैं जा सकती थी।
ठीक है? तो ये सब चीज़ें ना मेरे लिए नहीं, मनी माइंडेड किसी ने बोला आप भी हो तो मैं बता दूँ मनी माइंडेड कौन नहीं है। मैं इतनी मेहनत कर रही हूँ, अपने पॉइंट ऑफ व्यू आप लोगों के सामने रख रही हूँ। अगर मैं मनी माइंडेड हूँ थोड़ी सी थोड़ी सी, लेकिन अपनी फैमिली की इज्जत उछाल कर वो खर्चे पानी चलाने की आदत नहीं है। मैं चाहती हूँ उस थोड़े से पैसे से कोई पढ़ जाए, मैं चाहती हूँ उस पैसे से थोड़े से मतलब मेरे मेरी तरफ से भी कुछ थोड़ा सा योगदान हो, थोड़ा सा मेरी तरफ से, बाकी मेरे इतने सारे भाई बहनों की तरफ से जो कि मेरी वीडियो के मेरी वीडियो को व्यूज़ देते हैं, जहाँ मेरी वीडियो को शेयर कर देते हैं, जहाँ फिर मेरी वीडियो बिना स्किप किए हुए भी देख लेते हैं, वीडियो नहीं सॉरी ऐड, ठीक है। तो उन सब का योगदान है, आप सबका योगदान है, हेटर्स का भी योगदान है कि अगर वो छोटी सी छोटी सी अमाउंट अगर वहाँ चली जाती है तो। अभी तक मुझे youtube की तरफ से कुछ ऐसा मिला नहीं है कि मैं आप लोगों के साथ शेयर भी कर दूं, ठीक है। तो ये मेरी सोच है, अच्छी है बुरी है, लेकिन ये मेरे पास है, मैंने आप लोगों के साथ शेयर अब करनी शुरू की है। तो इन्होंने कभी ऐसा किया है, जरा सा किसी को दान दिया तो वो सब दिखा दिया, ठीक है। ये अब जो मैं बोल रही हूँ ना लास्ट में, पहले तो मैंने क्वेश्चनों के आंसर दिया, लेकिन अभी जो लास्ट बोल रही हूँ ये मेरा reaction है, ठीक है, ये मेरा reaction है। बड़े बड़े यूट्यूबर्स किसी की हेल्प के लिए बोल रहे हैं, जैसा कि अभी सबको पता है कि क्या माहौल क्या सिचुएशन चल रही है, ठीक है। हर घर कहीं ना कहीं परेशान है, हम सबको एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए। क्या हम अपने इंडिया की पिक्चर क्लियर कर रहे हैं बाहर के लोगों के आगे कि देखिए हम लोग अपने घर की इज्जत उछाल के भी डॉलर्स कमा रहे हैं, लेकिन किसी की हेल्प के लिए दो बोल नहीं बोलेंगे, किसी की हेल्प के लिए दो बोल नहीं बोलेंगे। समझ रहे हो क्या मतलब, क्या दिखा रहे हो? और लेकिन आपकी ऑडियंस आपको देखना पसंद करती है तो वो वहाँ देखे, लेकिन हम अपनी गंदगी हमारे यहाँ कमेंट सेक्शन में मत छोड़ें, ठीक है। और कमेंट टर्न ऑफ मैं नहीं करती, जब बहुत ज़्यादा हो जाए कभी मैंने करे होंगे, अदरवाइज़ मैं कमेंट टर्न ऑफ कभी नहीं करती, मैं रिमूव करना पसंद करती हूँ, लेकिन उनकी सोच देख के, पढ़ के, उनकी सोच को पढ़ के, उनको रिप्लाई करके फिर रिमूव करना पसंद करती हूँ। तो चलिए आज की मेरी वीडियो यहीं तक। सबको एक बार फिर से हैप्पी गंगा दशहरा और हैप्पी फादर्स डे। फादर की वैल्यू समझे, फादर वो है जब घर से जाते हैं तो कहीं छोटे से बच्चे की कॉपी पेंसिल, उसको पता होता है शाम को पापा नहीं आना, लेके आएंगे, कहीं उनकी कैंडी, कहीं फ्रूट्स, और लेडीज़ के लिए कोई छोटी मोटी चीज़ें, है ना, पता नहीं क्या कुछ क्या कुछ उम्मीदें होती हैं बच्चों की, परिवार वालों की, जब घर से फादर जाते हैं तो काम पे, ठीक है, शाम को आएंगे ये कुछ लेके आएंगे।
माँ बाप की इज्जत करें, माँ बाप की रिस्पेक्ट करें, ठीक है। और आपने तो अपनी मम्मी को एक्सपोज कर दिया। चलिए मिलते हैं कल एक अच्छी सी वीडियो के साथ। अपना ध्यान रखें, अपने अपनों का ध्यान रखें, अप-, अपनी सोच हमेशा स्वच्छ रखें, अच्छा देखें, अच्छा सोचें और अच्छा ही समझें। तो वीडियो को क्या करना है आपको, लाइक तो करना ही है और शेयर भी करना है, ठीक। मुझे आपके सपोर्ट की बहुत बहुत सारी ज़रूरत है, क्योंकि आप हो तो मैं हूँ।